जीत गए हैं वो चर्चे सरेआम हैं, जीत गए हैं वो चर्चे सरेआम हैं, इसके आगे अभी बहुत काम है। नमस्कार, भोरे भोर के एक और एपिसोड में आपका बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं और शुरू करते हैं आज के उस खबर के विश्लेषण की तरफ आपको लेकर के चलने का काम, जिसमें बिहार से अब दिल्ली तक के सफर की कहानी है। और कहीं ना कहीं एक बार फिर से नीतीश कुमार ने प्रूफ कर दिया है कि नीतीश कुमार नीतीश कुमार हैं, उनकी नीतियां, उनकी योजनाएं हमेशा अपने सामने वाले पर, साथियों पे भारी पड़ी। और आप नीतीश कुमार के साथ हैं तो उनके शर्तों पे आपको आगे चलना होगा। बहुत सारी बातें चल रही थी, बहुत सारी चर्चाएं थी, उन चर्चाओं को विराम देते हुए नीतीश कुमार ने सीधे तौर पे अपने मन मुताबिक मंत्रिमंडल का विस्तार भी करा लिया और मंत्रालय भी भारतीय जनता पार्टी के झोली में जो चाहते थे वो दिया। अपने किसी भी मंत्रालय पर उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को फटकने तक नहीं दिया। और इस योजना में उनके पुराने साथी सुशील मोदी का बहुत अहम योगदान रहा। लाख छटपटाने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी का बाकी का खेमा अपनी बातों को मनवाने में असफल रहा, जिसका प्रकटीकरण भी आपको देखने को मिला। अब बिहार की बात छोड़ दीजिए, चढ़ाई दिल्ली की है और नीतीश कुमार दिल्ली के लिए बे बैग जो है वो पैक कर चुके हैं। हालांकि इस बात से जदयू के लोग इनकार कर रहे हैं, लेकिन आपको बता दें कि नीतीश कुमार पिछले 80 दिनों से ज्यादा से चुप थे, नजरें नहीं मिला पा रहे थे और बहुत सारी बातें थी जो नीतीश कुमार को बैकफुट पर लेकर के गई थी, लेकिन वो नीतीश कुमार क्या जो हारी हुई बाजी को जीत न ले, जिता भी देते हैं कभी-कभी। आपने देखा भी होगा कि कई बार उन्होंने कुछ ऐसे काम कर दिए हैं। अब सोचिए ना कि 10-12 सालों तक सत्ता से दूर रहने वाली आरजेडी को अचानक से दोस्ती गांठ करके सत्ता में ला देते हैं और फिर सत्ता में ला करके पटकनी दे करके फिर उसे सत्ता से बाहर कर देते हैं। भारतीय जनता पार्टी जो बुरी तरह से हारती है उसे सत्ता में ला देते हैं। इस बार भी आपने देखा कि सभी कह रहे थे कि नीतीश कुमार की जो स्थिति है और जिस तरह के माहौल है, जिस तरह के परिणाम आए हैं, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बनने की राह से बड़ी दूर निकल गए हैं। लेकिन आपने परिणाम के बाद देखा क्या कुछ हुआ। भारतीय जनता पार्टी को पहले ही उन्होंने तैयार कर लिया था कि किसी भी परिस्थिति में भारतीय जनता पार्टी को मुख्यमंत्री तो नीतीश को ही बनाना पड़ेगा। उसके बाद असहज नीतीश कुमार की बातें होने लगी, चर्चाएं होने लगी। हालांकि चेहरे के भाव अभी भी दो बातें कह रहे हैं।
लेकिन इन सब के बाद इतना तो तय है कि नीतीश कुमार ने अपने आप को नरेंद्र मोदी प्रधान सेवक के सामने खड़ा करने लायक बना लिया है। बात और संवाद के लिए उन्होंने लाइन चेंज कर लिया है। अब एक मुख्यमंत्री की प्रधानमंत्री से बात होगी, क्योंकि पार्टी के स्तर पर उन्होंने रास्ते बदल दिए हैं। अगर बात करनी हो किसी और को तो वो बात करने के लिए आरसीपी सिंह से करेगा, क्योंकि उन्होंने रास्ता ही बदल दिया है। अब सत्ता की सत्ता से बात होगी, संगठन के संगठन से बात नहीं होगी। और यहां नीतीश कुमार बीस पढ़ रहे हैं। तस्वीरें कल बहुत सारी आई, तस्वीरों में इतना कुछ देखने को मिला कि नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी के ही नुस्खे को आजमाकर भारतीय जनता पार्टी को चित कर गए। मंत्रिमंडल विस्तार में आठ और नौ का जो आंकड़ा था उसे कैसे उन्होंने पूरा किया आप समझ सकते हैं। इसके लिए उन्होंने जो कुछ भी किया वो काबिल तारीफ है, इससे आप इनकार नहीं कर सकते हैं। विपक्ष को भी झटका लगा और झटका तो उन लोगों को भी लगा है जो नीतीश कुमार के माध्यम से सत्ता में प्रवेश करने का मन बनाए हुए थे। उपेंद्र कुशवाहा, चिराग पासवान की चर्चा थी और भी बहुत सारे लोगों की चर्चा थी, लेकिन ये चर्चाएं अचानक से चुप हो गई, विराम लग गया। लेकिन लवकुश समीकरण साधने में नीतीश कुमार कहीं ना कहीं फिट हो गए और लवकुश समीकरण उन्होंने साध भी लिया। जो आंकड़े हमारे पास आए हैं मंत्रिमंडल विस्तार के, हम उसकी चर्चा तो करेंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको एक चर्चा बता दें कि बिहार के बाद अब नीतीश कुमार दिल्ली के तरफ कूच करने वाले हैं। दिल्ली में भी वो एक बार फिर से जो 2019 के चुनाव परिणाम के बाद मंत्रिमंडल विस्तार में अपने आप को अलग करके एक्ट किए थे, उस एक्ट को अब दिल्ली में बदलने की जरूरत है और उसके लिए दिल्ली प्रवास पर नीतीश कुमार जाने वाले हैं। कहा यह जा रहा है कि इस बीच में वो बहुत सारी ऐसी बातें करेंगे, बहुत लोगों से मिलेंगे, बहुत मंत्रियों से मिलेंगे, बहुत विभागों के लोगों से मिलेंगे, जिससे बिहार में योजनाएं और बिहार की योजनाओं पर अद्यतन जानकारी उन्हें मिल सके। आपको बता दें कि इस बीच में संगठन को भी मजबूत करने और कई राज्यों में होने वाले चुनाव पर भी उनका नज़र रहेगा। इस बीच में सबसे महत्वपूर्ण बात है कि दिल्ली में होने वाली मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के भी वो चर्चा करेंगे। और आपको बता दें कि इस दिन का वो इंतजार कर रहे थे। बंगाल चुनाव जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ा ही प्रतिष्ठा का प्रश्न बन गया है, वहीं कई लोगों के लिए ये चुनाव खास करके नीतीश कुमार जैसे नेताओं के लिए एक बड़ा अवसर लेकर के आया है।
और ये अवसर भारतीय जनता पार्टी से कहीं ना कहीं अपनी बातें मनवाने का भी एक बड़ा ही बेहतर सुअवसर लेकर के आया है नीतीश कुमार के लिए। नीतीश कुमार की पूरी टीम पश्चिम बंगाल में जबरदस्त फील्डिंग कर रही है और वहां योजनाएं बन रही हैं। इस बीच में आपको पता होगा कि किस तरह से तेजस्वी यादव भी योजनाएं बना रहे हैं। उस योजनाओं को लेकर के भी जहां भारतीय जनता पार्टी को कहीं ना कहीं चिंताएं बढ़ रही हैं, वहीं दूसरी तरफ एक बात और नजर आ रही है कि ये इस पूरी कवायद में नीतीश कुमार का दिल्ली प्रवास, दिल्ली जाना बहुत सारी बातों को उजागर कर रहा है। इस बीच में आपको बता दें कि दिल्ली में नरेंद्र मोदी मंत्रिमंडल के विस्तार में अब जदयू के एंट्री की भी बातें हो रही हैं। हो सकता है कि ये भी बात हो कि हमने आपकी बातें मान ली, हमने मंत्रिमंडल का विस्तार Bihar में करवा दिया, अब आप दिल्ली में चिराग पासवान को दूर रखें। और सबसे बड़ा प्रश्न ये भी हो सकता है, इसके आगे के भी कई कहानियां हैं, कहीं ना कहीं चिराग पासवान को दूर करके जिस तरह से एक बार फिर से बैकफुट पर नजर आ रही है भारतीय जनता पार्टी, ये बातें भी चर्चा का विषय बनी हुई है। इन सारी चर्चाओं में जो कुल 31 लोग शामिल हैं नीतीश कुमार को लेकर के इस मंत्रिमंडल में, अभी भी कुछ लोगों का स्थान खाली है। और इन सब के बीच में जिस तरह से जातीय समीकरण गांठा गया है, उसको लेकर के भी नीतीश कुमार पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। एक खास जमात जो है, समाज जो है वो नाराज चल रहा है, भूमिहार समाज, उसको भी लेकर के बहुत सारी बातें हो रही हैं। इसके बाद आपको बता दें कि जिस तरह से दलित और राजपूतों पर भरोसा किया गया है, ये भी एक बात है। सुशांत सिंह राजपूत का असामयिक निधन, उनकी हत्या या जो कुछ भी हो वो चल रहा है, उसने भी कहीं ना कहीं Bihar को प्रभावित जरूर किया था और उसकी झलक साफ तौर पे नजर आ रही है। जिस तरह से राजपूत समाज ने मेहनत किया और उस पूरे मामले को उजागर किया, उसे लेकर के भी अब चर्चाएं तेज हो गई हैं। कुल 9 में से 6 मंत्री पहली बार जहां शपथ लिए भारतीय जनता पार्टी के तरफ से, वहीं आपको बात करें तो जदयू ने भी अपने 8 मंत्रियों को शपथ दिलाया। इसके साथ साथ आपको बता दें कि मंत्रालय का जो मंत्रालय लोगों को आवंटित किया गया, उसमें से मुख्य मंत्रालय कहा जा रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के पास होगा, वो भी नहीं हो पाया और नीतीश कुमार ने अपने हिसाब से सब कुछ तय किया। मंत्रालय का विस्तार हो गया है, मंत्री अपने कार्य में लग गए हैं। अब नीतीश कुमार थोड़ा मौका मिला है, फुर्सत में है और इस फुर्सत के पल में वो सारी बातें बंगाल चुनाव से पहले नरेंद्र मोदी और अमित शाह से कर लेना चाहते हैं, जिसको लेकर के आगे फिर से नीतीश कुमार नरेंद्र मोदी और अमित शाह पर दबाव बना सकें। क्योंकि बंगाल चुनाव के बाद क्या होगा ये तो भविष्य के गर्भ में है, लेकिन उससे पहले नीतीश कुमार हर वो संभावनाओं को अपने पक्ष में कर लेना चाहते हैं। ऐसा नहीं चाहते हैं कि महाराष्ट्र जैसी स्थिति हो और नीतीश कुमार को ये बातें बेहतर ढंग से भारतीय जनता पार्टी भी समझ रही है। अब एक तरफ जहां विपक्ष यानी कि आरजेडी दिल्ली में जबरदस्त बैठक करके योजनाएं बना रही हैं, वहीं अब नीतीश कुमार का दिल्ली पहुंचना और दिल्ली में कई दौर की बैठक करना, कई लोगों से मिलना, यहां तक कि प्रधानमंत्री से मिलना, बहुत कुछ बातें कर रही है। विपक्ष ने हल्का सा एक इशारा जरूर किया है कि जब जा रहे हैं दिल्ली, हालांकि जदयू, मैंने पहले बताया कि जदयू के लोग इनकार कर रहे हैं, लेकिन विपक्ष का कहना है कि यदि जा रहे हैं दिल्ली तो बिहार के विशेष राज्य का दर्जा भी साथ ही साथ मांग लीजिएगा अगर हिम्मत हो तो। अब देखना होगा क्या कुछ सामने आता है, मंत्रिमंडल और नीतीश का दिल्ली जाना कुछ तो कहानी जरूर कह रहा है। आज भोरे भोर में यही विराम देते हैं, इंतजार कर रहे हैं कि क्या कुछ लेकर के नीतीश कुमार दिल्ली से आते हैं। जैसे ही इसकी जानकारी मिलेगी हम आप तक जरूर खबरों के माध्यम से पहुंचेंगे। नमस्कार। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।